Hello friends, welcome to Xmart creator. आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि अगर आपके भी व्हाट्सएप पर आपके जो फ्रेंड है या किसी भी यूज़र है जिसका आपको पहले लास्ट सीन है जो सिंपल यहाँ पर शो होता था, जैसे आप यहाँ पर चैट ओपन करते थे, तो यहाँ पर अब आपके फ्रेंड है या किसी भी यूज़र का लास्ट सीन है जो सिंपली शो नहीं करता है, आपको पता ही नहीं चलता है कि वो यूज़र लास्ट कब ऑनलाइन था, तो आप इस प्रॉब्लम को कैसे ठीक कीजिएगा। तो सिंपली अगर आपके फ़ोन में कुछ सेटिंग है जो आपने चेंज कर दी होगी, इसी सिंपली आपको अपने फ़ोन के व्हाट्सएप पे कुछ सेटिंग है जो चेंज करने होंगे, तो इसके लिए आप इस वीडियो को देखते रहिए। तो इसके लिए सबसे पहले आपको तो चैट से बैक आना है, उसके बाद आपको ऊपर में थ्री डॉट पर एक क्लिक करना है और सेटिंग पे चले जाना है। सेटिंग के ओपन होने के बाद आपको प्राइवेसी वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है, आपको लास्ट सीन एंड ऑनलाइन है इस पर क्लिक करना है। तो जैसा कि आपके फ़ोन में आपके व्हाट्सएप पर किसी भी यूज़र या फ्रेंड का लास्ट सीन एंड ऑनलाइन है जो सिंपली शो नहीं हो रहा है, तो जैसा कि आप नीचे में देख सकते हैं कि लिख रहा है कि if you don't share your last seen and online you won't be able to see other people's last seen and online. अगर आप दूसरे यूज़र से अपने लास्ट सीन को छुपाते हैं, हाइड करते हैं, तो आप भी दूसरे यूज़र का लास्ट सीन है नहीं देख पाइएगा। तो इसके लिए आपको भी अपना लास्ट सीन है जो दूसरे यूज़र को दिखाना पड़ेगा। तो इसके लिए आपको क्या करना है, इसे नो बॉडी से हटाकर एवरी वन पर सेलेक्ट कर देना होगा। तो इसके बाद आपके व्हाट्सएप का जो लास्ट सीन है जो दूसरे यूज़र भी देख पाएंगे और आप भी दूसरे यूज़र का लास्ट सीन है जो देख पाइएगा। तो इसके बाद आपको यहाँ से बैक आ जाना है। तो बैक आने के बाद आप जिस भी यूज़र का ऑनलाइन स्टेटस देखना चाहते थे कि वो लास्ट कब ऑनलाइन था, तो सिंपली यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मेरे फ्रेंड का लास्ट सीन है जो आज का इतने बजे ये वो लास्ट सीन है जो मतलब ऑनलाइन था। अगर आपको तब भी यहाँ पर लास्ट सीन है जो शो नहीं कर रहा है, आपको यहाँ पर कुछ नहीं दिख रहा है, तो इसका मतलब है कि आपके भी फ्रेंड ने अपने लास्ट सीन को हाइड किया हुआ है, उसने छुपाया हुआ है कि आपके फ्रेंड का कोई लास्ट सीन है जो कोई भी यूज़र है जो ना देख पाए, तो इसी कारण से आपको यहाँ पर शो नहीं हो रहा होगा। तो इस तरह से आप बहुत ही आसानी से व्हाट्सएप पर Last Seen Problem है जो नहीं दिख रहा था, ये प्रॉब्लम है जो ठीक कर सकते हैं। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो हमारे वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल को SUBSCRIBE करना मत भूलिएगा।